मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आदाब। आज का हमारा विषय है वर्तमान भारतीय अर्थव्यवस्था एवं उसका भविष्य। दोस्तों, राष्ट्रव्यापी लाकडाउन से बाहर निकलने पर देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए ज़रूरी है कि सभी सरकारें, सभी पार्टियाँ मिलकर एक राष्ट्रीय नवनिर्माण योजना पर सहमत हों। देश में बेरोजगारी के आंकड़े नियमित रूप से इकट्ठा करने वाली संस्था centre for monitoring of Indian economy के अनुसार कोरोना का कुछ भी असर होने से पहले फरवरी के महीने तक देश में कुल चालीस दशमलव चार करोड़ लोग किसी न किसी तरह के रोज़गार में थे। लेकिन अप्रैल के अंतिम सप्ताह में इनकी संख्या घटकर अट्ठाईस दशमलव एक करोड़ हो गई, यानी कि 12 करोड़ रोज़गार खत्म हो गए। देश में मंदी के चलते सभी पुराने रोज़गार वापस नहीं आएँगे। उधर गाँव में अधिकांश जगहों पर फ़सल की कटाई का काम पूरा हो चुका है और फ़सल की रोपाई से पहले कोई खास काम नहीं है। साथ ही साथ मई, जून, जुलाई में मानसून आ जाता है। मानसून के दौरान भवन निर्माण का काम भी बहुत घट जाता है। इसलिए दोस्तों, आने वाले तीन चार महीने देश के गरीबों के लिए आजीविका के संकट का समय है। इसलिए इस संकट को निकलने के लिए सरकार को योजना बनानी पड़ेगी और ये योजना इस तरीके से हो सकती है। पूरा विश्व जलवायु परिवर्तन के संकट को झेल रहा है। हमारी सरकार को जलवायु परिवर्तन के महासंकट से बचाने के लिए एक अवसर के रूप में प्रयोग करना चाहिए। जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों का सामना करने के लिए दो बड़े काम हैं, जिनके लिए बड़ी संख्या में मजदूरों की ज़रूरत है। पहला काम देश भर के जलाशयों, तालाबों, जोहड़, बावड़ी, कुओं को सुधारने का। इसके साथ नहरों को गहरा करने और नदियों की सफ़ाई का काम भी जोड़ा जा सकता है। दूसरा काम है जंगल के संरक्षण, संवर्धन और वृक्षारोपण का। क्योंकि मई, जून, जुलाई में बारिश का मौसम शुरू हो जाएगा। बारिश का मौसम शुरू होने से पहले इन कामों को युद्ध स्तर पर एक राष्ट्रीय मिशन बनाकर किया जा सकता है और जिसमें सफलता अवश्य मिलेगी। इस तरीके से हमारे देश की अर्थव्यवस्था को रफ्तार भी मिल सकती है और जो श्रमिक मजदूर बेरोजगार हो गए हैं, उनको रोज़गार भी मिल जाएगा।
जिसकी वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था पर कोरोना महामारी का असर कम दिख सकता है, अन्यथा स्थिति बहुत ही भयावह हो सकती है। मेरे प्रिय दोस्तों, ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो लाइक देकर मेरा हौसला बढ़ाएं, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके अपने तासुरात को बयान करें। बहुत बहुत शुक्रिया। आपका IBRAHIM ANSARI सुफियान।